पहले साल 2016 में 500 और 1000 का नोट बंद किया गया था।
आज मध्यरात्रि यानी 8 नवंबर 2016 की रात्रि को 12 बजे से वर्तमान में जारी 500 रुपये और 1000 रुपये के करेंसी नोट लीगल टेंडर नहीं रहेंगे, यानी ये मुद्राएं कानूनन अमान्य होगी।
और अब 2023 में 2000 का नोट बंद किया गया है। क्या Modi सरकार को black money को कंट्रोल करने के लिए सिर्फ नोटबंदी ही एक लौता तरीका नजर आता है? क्या black money को कंट्रोल और प्रिवेंट करने के लिए demonetization अर्थात नोटबंदी ही एक लौता सही तरीका रह गया है? पूरी दुनिया का एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि demonetization भले ही शॉर्ट टर्म के लिए black money को कंट्रोल करने के लिए एक बेस्ट तरीका हो सकता है, लेकिन इसका असर किसी भी देश में लॉन्ग टर्म तक देखने के लिए नहीं मिलता है। एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि black money को रोकने के लिए पूरी तरह से demonetization पर निर्भर रहने से अच्छा एक कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच जिसमें बहुत सारे स्ट्रेटेजीज इन्वॉल्व हो, वो ज्यादा इफेक्टिव होगी किसी भी देश में black money को कंट्रोल करने के लिए। पांच बेस्ट स्ट्रेटेजी जो कि पूरी दुनिया के एक्सपर्ट्स ने दुनिया को सजेस्ट किया है अपने देशों में black money को कंट्रोल करने के लिए, उसी चीज के बारे में आज के इस वीडियो में हम लोग डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले चलिए ये जानते हैं कि demonetization करना या देश में नोटबंदी लागू करना black money को कंट्रोल करने के लिए क्यों सबसे बेस्ट तरीका नहीं है, और इसके लिए चार मेजर कारण मौजूद है। नंबर वन, लिमिटेड इम्पैक्ट। दोस्तों, काला धन किसी भी देश में सिर्फ पेपर नोट या फिर करेंसी के रूप में छुपा हुआ नहीं रहता है, बल्कि इसके बहुत सारे दूसरे फॉर्म भी है, जैसे कि assets, investment, digital currencies etcetera. लेकिन demonetization लागू करने से या देश में नोटबंदी करने से ये सिर्फ कैश होल्डिंग के रूप में छुपे हुए black money को ही टारगेट करता है, जो कि पूरे देश के black money का सिर्फ कुछ अंश ही होता है। इसका मतलब demonetization या नोटबंदी करने से देश के black money का सिर्फ कुछ ही हिस्सा ये रिकवर करने में सक्षम रहता है और बाकी हिस्सा जो कि दूसरे फॉर्म में मौजूद होते हैं उसको ये डिटेक्ट नहीं कर सकता है। नंबर दो, डिसरप्शन टू द इकोनॉमी। दोस्तों, एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि नोटबंदी करने से किसी भी देश के अर्थव्यवस्था में सडन उथल पुथल आ सकता है, और खास करके ऐसे देशों में जहां के ज्यादातर लोग सिर्फ और सिर्फ नगद कारोबार अर्थात कैश ट्रांजैक्शन पर ही पूरी तरह से डिपेंडेंट हैं, जैसे कि India, नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान एटसेट्रा। ऐसे देशों में demonetization लागू करने से देश में सडन रूप से कैश की कमी हो जाती है और जिसकी वजह से पूरे देश के बिजनेस सेक्टर पर और आम जनता के जीवन पर बहुत ही घटिया असर पड़ता है। नंबर तीन, inconvenience and hardship for citizens. दोस्तों, demonetisation या नोटबंदी किसी भी देश में अचानक से लागू करने से देश के जनता को बहुत ही ज्यादा असुविधाओं का सामना करना पड़ता है और खास करके ऐसे लोगों को जिनकी पहुंच से बैंकिंग सुविधाएं बहुत ही दूर है और जिनको डिजिटल लेन देन या डिजिटल कारोबार के बारे में कुछ भी नॉलेज नहीं है। और ऐसे लोग खास करके अंडर डेवलप और डेवलपिंग कंट्रीज में बहुत ही ज्यादा देखने को मिलती है। और नंबर चार, इवॉल्विंग स्ट्रेटजीज। दोस्तों, जो लोग black money में डील करते हैं, अर्थात जिसके पास में बहुत ही ज्यादा black money मौजूद होता है, अक्सर ऐसा देखा गया है कि ऐसे लोग बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होते हैं और बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल भी होते हैं और इसीलिए देश में demonetization या नोटबंदी लागू करने से भी ऐसे लोगों को कोई भी ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। Demonetization लागू करने के बावजूद भी ऐसे लोग अपने black money को बहुत सारे माध्यमों से बचा लेते हैं, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शन का यूज करना, क्रिप्टो करेंसीज में इन्वेस्ट करना एटसेट्रा। तो ये कुछ मेजर कारण हैं जो कि ये दर्शाती है कि क्यों किसी भी देश में demonetization अर्थात नोटबंदी को लागू करने से black money को कंट्रोल करने का एक बेस्ट तरीका साबित नहीं हो सकता है। अब चलिए कुछ ऐसे स्ट्रेटजीज पर एक नजर डालते हैं जो कि पूरी दुनिया के एक्सपर्ट्स ने पूरी दुनिया को सजेस्ट किया है अपने देशों में black money को कंट्रोल और प्रिवेंट करने के लिए। Number one, strengthening financial institution अर्थात वित्तीय संस्थानों को मजबूत बनाना। दोस्तों, एक्सपर्ट्स का ऐसा मानना है कि देश के मौजूदा फाइनेंशियल सिस्टम में ट्रांसपेरेंसी अर्थात अकाउंटेबिलिटी को इन्हेंस करने से black money के फ्लो को बहुत ही आसानी से कंट्रोल किया जा सकता है और इसके लिए इफेक्टिव एंटी मनी लॉन्ड्रिंग, मजबूत टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन और क्रॉस बॉर्डर कोऑपरेशन की जरूरत पड़ती है। नंबर दो, डिजिटलाइजेशन एंड फॉर्मलाइजेशन। दोस्तों, देश में डिजिटल लेन देन को प्रोत्साहित करने से और औपचारिक अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने से देश में कैश का इस्तेमाल करने में कमी आती है और इसके साथ साथ ट्रांसपेरेंसी को भी बहुत ही ज्यादा बढ़ावा मिलता है। और इसके लिए financial inclusion, promoting online payment system and implementing effective taxation policies ऐसे स्ट्रेटजीज की जरूरत पड़ती है। नंबर तीन, इंटरनेशनल कोऑपरेशन। दोस्तों, अक्सर ऐसा देखा गया है कि जितना काला धन देश में कैश के रूप में मौजूद नहीं रहता है, उससे ज्यादा देश के बाहर में मौजूद होता है और स्विस बैंक इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। जो लोग black money में डील करते हैं, ऐसे लोग अपना ज्यादातर black money अपने देश में नहीं बल्कि दूसरे देशों में क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शन के माध्यम से भेज देते हैं, ताकि देश में अगर कोई नया कानून लागू भी हो तो उनको ज़्यादा असर नहीं पड़े। और इसीलिए अगर ऐसे केस में demonetization को लागू भी किया जाता है तो demonetization ऐसे black money को डिटेक्ट नहीं कर पाता है। और इसीलिए इस चीज को कम्प्लीटली रोकने के लिए इंटरनेशनल कोऑपरेशन की बहुत ही ज़्यादा जरूरत पड़ती है। और नंबर चार, सिंप्लीफाइंग टैक्स सिस्टम, अर्थात कर प्रणाली को सरल बनाना। दोस्तों, अक्सर ऐसा देखा गया है कि कॉम्प्लेक्स टैक्स स्ट्रक्चर ही टैक्स इवेजन के अवसर को पैदा करती है। टैक्स लॉज और प्रोसीड्यूर को सरल बनाने से या फिर अनावश्यक छूट को कम करने से या देश में fair and effective tax law का निर्माण करने से black money को काफी हद तक कंट्रोल किया जा सकता है, क्योंकि black money का ओरिजिन ही टैक्स से बचने के लिए किया जाता है। और ऐसे में अगर देश में एक इफिशियंट और इफेक्टिव टैक्स पॉलिसी या फिर टैक्स लॉ का निर्माण किया जाता है तो black money का ओरिजिन करने से पहले ही इसको कंट्रोल किया जा सकता है। तो ये है कुछ ऐसे स्ट्रेटजीज जो कि पूरी दुनिया के एक्सपर्ट्स ने किसी भी देश में black money को कंट्रोल और प्रिवेंट करने के लिए सजेस्ट किया है। India में भी Modi सरकार को बार-बार देश में demonetization या नोटबंदी करने की बजाय अगर Modi सरकार भी ऐसे ही स्ट्रेटजीज का इस्तेमाल करती है तो India में black money को रोकने के लिए वो एक बेस्ट तरीका साबित हो सकता है और इससे देश के लोगों को ज्यादा असुविधाओं का सामना भी नहीं करना पड़ेगा। तो बस ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो black money के बारे में। आपको वीडियो कैसी लगी अपना ओपिनियन नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।